आप देख रहे हैं बुलेट्स रिपोटर मध्य प्रदेश की रिवा से बड़ी खबर कमर तोड़ती पेट्रोल डीजल की महंगाई और उपर से पेट्रोल पंप संचालकों के द्वारा पेट्रोल पंपों में पेट्रोल मीटर से चोरी कर कम देने के चलते वहन मालकों की कमर लगातार तोट रही है हद तो तब हो जाती है जब विरोध करने पर पेट्रोल पंप संचालकों के द्वारा मारपीट भी की जाती है ताजा मामला विच्या थाना छेत्र के कुठुलिया में संचालित पेट्रोल पंप का है जहां छोटा हाथी सवार मल्लू नाम के वेक्ति के साथ तकरीबन आधा दर्जन लोगों ने जम कर मारपीट कर घायल कर दिया मारपीट की वज़े 505 रुपे का पेट्रोल डलवाना बताया जाता है घायल ने बताया कि उसे जानकारी हुई थी कि पेट्रोल पंपों में मीटर फिक्स रहता है जिसके चलते वह 505 रुपे का पेट्रोल डलवाना चाहता था लेकिन पेट्रोल पंप आपरेटर के द्वारा उसके बाहन में 500 रुपे का ही पेट्रोल डाला गया जब उसने बताया कि वह 505 रुपे दिया है तो पेट्रोल पंप आपरेटर ने 5 रुपे बापस कर दिया लेकिन बाहन चालव 505 रुपे का पेट्रोल डलवाने पर अड़ गया तो दोनों के बीच कहा सुनी होने लगी जिसे सुनकर पेट्रोल पंप मालिक वहां पहुचा और गाली का लोज करने लगा देखते ही देखते आधर दर्जन लोग वहां पहुच गये और पाइप डंडो से उसकी धुनाई कर दी फिलहाल गायल की शिकायत पर पुलिस ने उसका मेडिकल कराया है और मामले की चांच कर रही है बुलेट रिपोर्टर के लिए ब्यूरो रिपोर्ट रिवा तो उसके कारण हमने बोला कि 505 के जब बोलें तो 505 क्या क्यों नहीं डाले वा तो दादा ने बहांस वाजी शुरू कर दी पांच रुपर वापीस कर दी हम बोले राउंड फिकर में नहीं डलवाते हैं इसलिए हम यह बोल दी हैं कि मीटर फिक्सिंग रहता है तो इसके बाद भावत यानि वो दादा जो थे हैं वो बहांस वाजी करने लगे उल्टा सीदा डाली को लोज करने लगे फिकर ना जाओ नहीं करेंगे फ़ला ना डिम का तो ऐसी काफी समय तक बहांस वाजी चलती में लगे हैं और मोम पूरे में और लंदा इंड़ा से डंडा और पाइप से मारे हैं वहां पर वहां जू उनका कैमरा लगा हूँ ऑनकर वीडियो कुछी अपना कुछुलिए पर डू करन का है कपूल्दाफ़काम के हैं जो कुछुलिया में ॉस श्वाजिक सभातना है य पहले तो दादा थे अकेले फिर पीछे से आए ते चार पांच बेखती एक आदमी ने पाइप लिया था पाइप समा रहा है और बाकी सब दंडे समा रहा है अभी नाम नहीं मालूम तो पूरा दर्ज नहीं हुआ वो मेडिकल करवाने आए आए यहांट अभी नाखोक में आई है यह और यह पीछ में है और यह पूरे पेर में है दाए पेर में पूरे में थाना यह ज़त्वन लगता है झाल झाल